नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer Rajesh kalia हार्दिक स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Akshit astro master. दोस्तों, आपका लग्न या जन्म राशि दोनों में से कोई मकर है तो यह वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में बात करेंगे जून 2021 की। दोस्तों, ग्रह गोचर के अनुसार धन के संबंध में जून माह शुभ प्रतीत हो रहा है। धन के आवागमन में निरंतरता बनी रहेगी। धन भाव में धन कारक गुरु का गोचर तो लाभ भाव पर पराक्रम कारक मंगल की राशि में विराजमान होकर केतु के गोचर से धन लाभ तथा आय की स्थिति अत्यंत ही मजबूत बनी हुई है। परंतु इस माह आपको धन का प्रबंधन करके चलना भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि इस माह धन और निवेश से संबंधित ज़्यादातर ग्रह वक्री अवस्था में है। सावधानी नहीं बरती तो एक हाथ से धन आएगा तो दूसरे हाथ से निकल भी सकता है। आय की अधिकता के साथ व्यय की भी अधिकता परेशानी का कारण बन सकती है। अनावश्यक खर्चे पैदा हो सकते हैं। फालतू के खर्चों के प्रति सजग रहें। निवेश संबंधी कोई कार्य करना है तो माह के शुरुआती दो सप्ताह परहेज करें, अर्थात निवेश कार्य को कुछ समय के लिए टाल दें तो बेहतर है। जैसे जैसे माह व्यतीत होता जाएगा स्थितियां अनुकूल होती जाएंगी। दोस्तों, एक नज़र डालें जून माह में आपकी राशि पर बन रही ग्रह गोचरीय स्थिति पर तो गोचरवश इस माह चार ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे। माह के शुरुआती सप्ताह में ही दो जून को मंगल राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएंगे तो तीन जून को वक्रीगत बुध एक बार पीछे चले जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं मंगल की। दोस्तों, दो जून से लेकर पूर्ण मास मंगल नीच राशि में विराजमान होकर सप्तम भाव पर गोचर करेंगे। मंगल के प्रभाव से आप जोश, उत्साह, उमंग और ऊर्जा शक्ति से परिपूर्ण रहेंगे। नवीन ऊर्जा शक्ति का संचार होगा। यह ऊर्जा शक्ति आपकी नस नस में जोश भर देगी। आपकी मकर राशि मंगल की उच्च राशि भी है। मंगल की आपकी राशि पर उच्च दृष्टि निश्चित ही आपके जोश और उत्साह में वृद्धि करेगी। दोस्तों, आपका यह जोश और उत्साह जीवन में आगे बढ़ने और कुछ नया करने के लिए प्रेरित करेगा। कार्य, व्यापार और व्यवसाय के क्षेत्र में आपको अपने जोश, उत्साह और ऊर्जा शक्ति का पूर्ण लाभ मिलेगा, परंतु दाम्पत्य जीवन की सुख शांति भंग हो सकती है। जीवन साथी आपको प्यार से बुलाए और आप उसका जवाब मुंह फाड़ कर दे तो अवश्य ही तनाव एवं मतभेद पैदा होंगे। ऐसे ही योग आपकी राशि पर बन रहे हैं, इसलिए दाम्पत्य जीवन में छोटी-छोटी बातों को तूल ना दें।
धैर्य तथा संयम बनाए रखने की आवश्यकता रहेगी। जोश तो ठीक है, परंतु जोश जोश में होश ना खोएं। बुद्धि विवेक से सोच विचार कर कार्य करें। आपकी राशि के साथ राशि स्वामी शनि भी मंगल के प्रभाव क्षेत्र में है। नीच राशिगत मंगल और वक्रीगत शनि का दृष्टि संबंध एक करेला तो दूसरा नीम चढ़े जैसा है। अतिरिक्त सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी। दोस्तों, आर्थिक उन्नति, लाभ तथा आय वृद्धि के संबंध में मंगल का गोचर लाभप्रद है। लाभ भाव में मंगल की राशि में विराजमान होकर केतु भी मंगल समान ही फल देंगे। आपकी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। पराक्रम, मेहनत और प्रयासों का पूर्ण फल लाभ के रूप में मिलेगा। कर्म भाव पर तीन शक्तिशाली ग्रहों की दृष्टि से कर्म स्थान भी अत्यंत ही मजबूत स्थिति में है। कर्म स्थान की मजबूत स्थिति से आप भाग्य सहारे नहीं बैठेंगे, कर्म करेंगे, कर्म प्रधान बनेंगे। सुख शांति की परवाह किए बगैर आर्थिक उन्नति तथा सफलता के लिए लगातार प्रयासरत रहेंगे। इसलिए घर परिवार के सदस्यों की नाराजगी भी झेलनी पड़ सकती है। बात करें बुद्धि एवं व्यापार कारक बुध की, तो तीन जून से लेकर पूर्ण मास बुध पंचम भाव पर ही गोचरस्थ रहेंगे। आपकी राशि के भाग्य भाव के स्वामी बुध का पंचम भाव पर गोचर भाग्य के संबंध में शुभ है। कर्म की मजबूती के साथ भाग्य का सुख सहयोग भी प्राप्त होगा। तेईस जून तक बुध पंचम भाव पर वक्री अवस्था में रहेंगे, इसलिए जल्दबाजी में आकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना ले, नहीं तो निर्णय का विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। पंचम भाव बुद्धि, संतान, शिक्षा और निवेश कार्यों से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण भाव है। इस भाव पर सूर्य का राहु के साथ युति योग और बुध का वक्री अवस्था में गोचर निवेश के लिहाज से भी शुभ नहीं है। इसके साथ ही धन भाव में स्थित गुरु वक्री और धन भाव के स्वामी शनि भी वक्री हैं। धन भाव पर मंगल की दृष्टि भी पड़ रही है। जोखिम भरे क्षेत्र में निवेश करने से बचना होगा, खासकर जब तक सूर्य की राहु के साथ युति है। संतान के संबंध में भी यह युति योग शुभ नहीं है। संतान से संबंधित चिंता, परेशानी, तनाव का कारण बन सकती है। व्यर्थ के कार्य में बुद्धि का अधिक व्यय करेंगे। दोस्तों, पंद्रह जून को सूर्य राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएंगे। अब सूर्य एवं राहु की युति टूटेगी, ग्रहण योग समाप्त होगा। मानसिक रूप से मजबूती के साथ मानसिक सुख शांति की अनुभूति करेंगे। संतान के साथ कोई मतभेद पैदा हो गए थे तो अब वह मतभेद दूर होंगे। संतान सुख में वृद्धि होगी। विद्यार्थियों की शिक्षा में रुचि पैदा होगी। प्रेम जीवन में सकारात्मक मोड़ आएगा। पिता के सुख सहयोग में कमी महसूस हो रही थी तो अब वह कमी भी दूर होगी। उधर छठे भाव पर सूर्य का गोचर अति उत्तम है। सूर्य के बल में वृद्धि होगी। शत्रु जो पहले तनाव एवं परेशानी का कारण बने हुए थे, अब उनसे छुटकारा मिलेगा तथा शत्रुओं पर आप बहुत ही सरलता से विजय प्राप्त करने में सफल रहेंगे। अधिकार पसंद सूर्य की मजबूत स्थिति से आपके प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार होगा। शत्रु आपके प्रभाव से प्रभावित हैं, भयभीत रहेंगे। दोस्तों, अब सूर्य पर गुरु की दृष्टि पड़ेगी। सूर्य की शुभता से आपका खोया हुआ मान सम्मान एवं आत्मविश्वास पुनः प्राप्त होगा। आपके रोब और रुतबे में वृद्धि होगी। सरकार या सरकारी टेंडर से जुड़ा कोई कार्य करना है तो 15 जून के बाद करना अधिक बेहतर है। दोस्तों, कुल मिलाकर सूर्य का राशि परिवर्तन सकारात्मक एवं अनुकूलता प्रदान करने वाला रहेगा। जून माह में अंतिम राशि परिवर्तन है लग्जरी लाइफ एवं भौतिक सुखों के कारक शुक्र का। 22 जून तक शुक्र छठे भाव पर ही गोचर करेंगे तथा धन भाव से गुरु की दृष्टि में रहेंगे। शुक्र के प्रभाव से आप घूमने फिरने, शौक पूर्ति और मौज मस्ती के कार्यों पर भी कुछ व्यय करेंगे। प्रेमी जन के साथ समय व्यतीत करने के अनुकूल अवसर पैदा होंगे तथा किसी दूर स्थल की यात्रा करेंगे। उपहार के रूप में प्रेमी जन को कोई कीमती तोहफा वगैरह दे सकते हैं। मातृपक्ष के संबंध में भी शुक्र का गोचर उत्तम है। नाना, मामा और मासी का सुख सहयोग प्राप्त होगा तथा संबंधों में स्नेह एवं मधुरता बढ़ेगी। 22 जून तक खासकर पेट की बीमारियों के प्रति जागरूक रहें। बाहर का तला तथा मसालेदार भोजन से परहेज करें। 22 जून को शुक्र भी राशि परिवर्तन कर आगे बढ़ जाएंगे तथा सप्तम भाव में प्रवेश करेंगे। सप्तम भाव के साथ सप्तम भाव के कारक शुक्र पर अग्निकारक मंगल के प्रभाव से आपका मिजाज कुछ रंगीन के साथ भोग विलासता की ओर रुझान अधिक रहेगा। इस समय आपको अपनी भावनाओं पर नियंत्रण की आवश्यकता रहेगी, नहीं तो दाम्पत्य जीवन बुरी तरह प्रभावित हो सकता है। कार्य व्यापार के संबंध में शुक्र का राशि परिवर्तन उत्तम है। व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर पैदा होंगे। शुक्र की आपकी राशि पर दृष्टि से सकारात्मक ऊर्जा पैदा होगी। सहयोगियों का भी अच्छा सहयोग मिलेगा। दोस्तों, इस माह शनि एवं मंगल की दृष्टि से पैदा अशुभ फलों को दूर करने के लिए उपाय के रूप में हनुमान जी की उपासना करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।